श्री गनेशाय नमहा ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्तिती ले कर आती है और इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करत आती है और इसके अकॉरड़िंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आई ये जानते हैं इस दिन चंदरमा आपकी लिए किस तरह के प्रेणाम ला रहे है चंद्रमा आपकी कुंडली के पांचवे स्थान में रहेंगे जी हाँ पांचवे भाव में चंद्रमा के होने से ये आपके लिए सबसे बहतरीन समय होगा चंद्रमा के पांचवे भाव में होने से आप काफी अच्छा प्रदर्शन कर पाओगे इस समय में आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत रहेगी, खर्चे कम होंगे और इंकम ज्यादा होगी, मन पसंद रहेगा, कोई टेंशन नहीं होगा, सुबै से ही आप जोश में रहोगे, उत्साह में रहोगे, इस समय में आपके रुके हुए सारे पेंडिंग काम पूरे हो जा वो आपको वापस मिल सकते है, अटके हुए काम पूरे करने के लिए समय काफी अच्छा है, दामपत्ति जीवन में मधूरता रहेगी, घर में खुशनुमा माहोल रहेगा, इस दिन फैमिली के साथ समय व्यतित करना काफी अच्छा रहेगा, आप भी खुश होगे और आपक कर सकते है, लाइप के बारे में मिलकर कोई अच्छा डिसिजन भी ले सकते है, आज खर्चे नहीं होगे, लेकिन आए अच्छी रहेगी, स्टूडेंस के लिए भी समय अच्छा है, अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस रखें, और अच्छे समय का पूरा लाब उठाए, ये इस समय सरकारी कामों को पूरा करने के लिए उपयुकत है, सारे सरकारी काम इस वक्त पूरे हो जाएगे, इस समय में सरकार की तरप से मान पतिष्ठा मिल सकती है, जो लोग राजनिती में हैं, उनके लिए ये दिन काफी शुब रहेगा, इस समय अच्छानक से धन की इस दिन आपकी बुद्धी ती व्रगती से काम करेगी, यात्राओं के लिए ये समय अच्छा है, यात्रा पर जाते हैं तो यात्राए लाबकारी रहेगी, आपके बिजनेस के लिए, प्रोफेशन के लिए अगर आप यात्रा करते हैं, तो वो आपको काफी लाबदाय वहां से आपको धन कमाने का भी मोकान मिल सकता है, निवेश करने के लिए और कोई महतोपुर्ण निरने के लिए भी समय अनुकुल है, इस दिन आपका स्वास्त अच्छा रहेगा, देली अक्टिविटी चुरू रखे, योगा करे, प्रानयाम करे, सुबे का टहलना जारी खुद भी स्वस्त रहे और आपके अपनों को भी स्वस्त रखे, इस दिन लाल रंका इस्तेमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और एक अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है, लेकिन कभी-कभी हमार पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है, कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा, दोस्तो सभी राशी के लोगों के लि मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है, जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है क कही भी जूते चपल फेक देते हैं, कही पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चप्पल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुती अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, साप सूत्रा रखे, जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे। अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी। साथ ही दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चप के उपर कबार जमा दिखता है जी जो चीज़े हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीज़े तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीज़े बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते है तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मौजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं हो आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमा आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदला प्रभाद